गाइस आज के टाइम में इंडिया में हम 3 घंटे बिना पानी के भी रह सकते हैं, बिना खाने के भी रह सकते हैं, लेकिन 30 मिनिट बिना इंटरनेट के रहना बहुत मुश्किल है, लेकिन गाइस कभी आपने सोचा ये इंटरनेट काम कैसे करता है, कैसे किसी को कभी ज़्याद वर्ल जो है वो इंटरनेट से connected है लेकिन कभी आपने ये नहीं सूचा होगा इंटरनेट काम कैसे करता है आपको लगता होगा सेटलाइट से चलता होगा आपको लगता होगा ये network बिचा के रखा है दुनिया में वहाँ से चलता होगा बट शायद आपको यह नहीं पता होगा 99% इंटरनेट जो है वो चलता है optic fiber cable से अब आप बोलोगे मैं तो मोबाइल से चलाता हूँ मोबाइल में क्या cable लगी हुई है तो देखो जिस भी टावर से आपको network आता है वो टावर से लेके पूरी एक cable बिची हुई है जहां तक आपको जाना है अब मैं आपको बिल्कुल आसान तरीके से सारी चीज़े समझाता हूँ आप तक internet आते आते तीन अलगलग companies के थूर उसको गुजरना पड़ता है पहला होता है tier 1 company यह वो company होती है जिनने पूरी दुनिया में समुद्र के अंदर अपने cables बिचा के रखे है अब काईस देखो internet जो है वो पूरा free होता है free कैसे होता है आप अगर आपके घर में हो आपका office 2 km दूर है आपके घर से आपके office ताई एक line बिचा दो और उस line के through आपके दोनों computer connect कर दो और बोल दो भाई है internet है तो आपका पैसा लगा सिर्फ उस wire का और उस wire की maintenance का इसी तरह जो tier 1 company होती है उनने क्या किया है पूरे world में सारी countries के बीच में सारे समुद्रों के अंदर से उनने optic fiber cable बिचा दी अब सारे एक तरह से connect होगा है country to country अब country से आपको state में divide करना है state से आपको city में divide करना है और आपकी city से आप तक उसको पहुचाना है आपके local area तक guys अब आपको कुछ समझ नहीं आ रहा होगा इसलिए अब अपन चलते हैं इसका live demonstration के उपर अब आपको बिल्कुल अच्छी तरीके से physically समझाता हूँ आपको कैसे सारी चीज़े काम करती है और guys आपको ये वीडियो अच्छा लगे तो channel subscribe तो करिए गही उसके साथ इस वीड internet उन तक आता कैसे है और जो वो पैसे देते हैं internet का वो जाता कहाँ पे है so guys इस तरह की जो cables है ये पूरे समुद्र के अंदर पूरी दुनिया में बिची हुई है आप देखेंगे तो इस तरह की cable बिचाई जाती है पहले सारी country को connect करने के लिए और ये जो cable है इनको कहते है optic fiber या submarine cable अब ये जो company बिचाती है cable वो इस तरह की दिखती अब देखिए एक एक cable जो है आपके बिल्कुल बाल के size की रहती है और एक एक cable के अंदर 100 gbps की speed रहती है 100 gbps का जो है bandwidth रहती है हर एक cable में optic fiber में जो ये company बिचाती है उनको कहते है हम tier 1 company और अगर आप इंडिया में देखें तो Tata Communication है जो इंडिया में है अब देखो एक website है submarine cable map.com इसका link में आपको description में दिया यहाँ पर आप जाएगे तो पूरी दुनिया में कितनी cable बिचुई है आपको यहाँ पर दिख जाएगी हर country में हर पूरी दुनिया पूरी इन cables पे चल रहा है पूरा आपका बिचुई है पहली तो इसकी जो cable है इंडिया में वो है हमारी मुंबई में है इसका landing point तो पूरे इंडिया से अगर पूरे इंडिया में हमारे operator देखें हम जियो एटल आइडिया इन लोगों ने अपने टावल लगा के रखें अपना पूरा setup जमा के रखा है infrastructure बना के रख इसके बाद आप नीचे आएंगे यहाँ पर चैन्नाई में भी connected है देखिए चैन्नाई में भी cables connected है जो आपके right side में countries आ रही है उसके बाद आप और देखेंगे तो इतने सारे landing points है कोचिन में है तो इतने सारे landing points से ही आपका data निकलता है कोई satellite से चीज़े नहीं चलती है आपको free में net देता है क्योंकि एक बार का उसका investment हो चुका है और अगर Asia, Africa और Europe की countries में आप जाते हैं आपका traffic लेकि आप website visit करते हैं इन country से तो automatically वो उनकी cable से निकाल देते हैं तो उनका कोई पैसा नहीं लगता है अब देखो जो tier 1 company है इनने तो अपना बिचा दिया इनका कोई पैसा नहीं लगता एक दूसरे से इनने पूरा वर्ल्ड जो है वो connect कर दिया ताकि एक internet की शुरुवात हो गई इतनी सारी cables बिज गई अब होता क्या है ना कि ये जो cables हैं ये टूटती हैं फूटती हैं क्योंकि समुदर के अंदर है 25 साल से जादा इनकी life नहीं रहती ह तो मान लोग किसी शाक ने उसको खा लिया या कुछ हो गया टूट गई ब्रेक हो गई तो उसको हमको backup चाहिए तो backup के लिए बहुत सारी cables बिछा के रखते हैं ये लोग और ये maintenance भी करते हैं तो इनके पास कोई पैसा नहीं लगता internet पूरा फ्री है बस इनको एक connect करने का प अब जो tier 2 companies होती है वो बोलती है आप इंडिया तक तो ले आए सारी चीज़े अब हमें इंडिया से डारेक दे दो ताकि हम इंडिया से हमारा पूरा setup जमा ले और हम लोगों से पैसा ले और आपको थोड़ा बहुत पैसा दे दे तो पर GB के हिसाब से इन लोगों को पैसा म tier 1 से खरीते हैं तो देखो गुमाफ राके सारी चीज़े फ्री हैं बस ये setup cost बिचाने की cost है अब देखो Reliance Yo idea के हम बात करें तो इन लोगों ने भी अपने tower लगाए हैं अपनी cables बिचाई है Reliance Yo 4G connectivity कैसे ला पाया क्योंकि वो 5 साल से अपना काम कर रहा था Fiver optic इंडिया के अंदर बिचाने के लिए इंडिया के बाहर तो पहले से ही पूरी जगा बिची हुए tier 1 ने बिचा के रखिए अब इंडिया के अंदर उसने Fiver optic बिचाई जिसकी वज़ा से आपको अच्छी खासी speed आ जाती है अब मानलो आपके area में Reliance जोने है एक tower लगाया वहाँ पे 100 Mb का tower की bandwidth है और वो 100 Mbps आपके area में जितने mobile होंगे सब यूज़ कर रहे है अब 4G तो उनने बोल दिया 2020 Mbps के साब से अगर आप देखें काउंट करें तो 5 लोग यूज़ कर पाएंगे 100 Mbps तो इससाब से उनके हर tower में कुछ ना कोई एक maximum bandwidth है उनके wires में तो वो wires को फिर distribute करते हैं तो आपके area में अगर rush है बहुत लोग रहते हैं और सब लोग जियो यूज़ करते हैं तो आपको speed कम में लेगी क्योंकि वो unique tower में bandwidth तो fix है 100 Mbps या 1 Gbps उसी में उनको divide करके देना है इसलिए होता कि रात में जाधा लोग यूज़ नहीं करते है तो कभी आपको speed अच्छी आ जाती है और अगर दिन में यूज़ करते हैं बहुत लोग तो speed कम आती क्योंकि वो distribute हो जाती है गुमा फिरा कि उनको पहुचाना तो आपका data traffic यहां से ही है इनके wires से ही है अब एक बात और मैं आपको बताओं कि जैसे इंडिया के इंडिया में आप देखो है कि अगर आपकी इंडिया ने audience है और आप अगर website बना रहे हो तो आप इंडिया का server लो ताकि यह submarine cable से तलंबा घूमना ना पड़े इंडिया के इंडिया में हम पूरा traffic घूमा दे और आपको जल्दी से connectivity मिल जाए तो अगर आप इंडिया to इंडिया किसी server को connect करते है flip card क Amazon को इन सबने इंडिया में बैंगलोर में servers बना के रखें तो automatically जिस भी city से होंगे automatically बैंगलोर वाले server में connect हो जाओगे तो यह submarine तक आपका data गया ही नहीं लेकिन अगर आप proxy यूज़ करोगे तो proxy लेके जाएगी आपको पहले USA, USA से वापस लाएगी इंडिया इसलिए बोल इंडिया की इंडिया में अगर traffic घुमाना है तो क्यों हम बाहर की countries में उसको connect करें बाहर की submarine cables में उसका traffic ले जाएगे इंडिया की इंडिया में रखेंगे तो हमारी security बढ़ जाएगी privacy बढ़ जाएगी अब अधार card का data अगर आप इंडिया के बाहर server में रखोगे तो यह ISP यूज हो रहे है tier 2, tier 3 इन सब को जोड के एक निकसी करके चीज बना दी कि इंडिया के इंडिया में कुछ visit करना चाहेगा तो अंदर ये अंदर गुमा के उसको वहां तक पहुचा देंगे cables के तुरू तो यहाँ पर आएगे न तो यहाँ पर यह दिखाता है देखो कित आडे के हिसाब से कि आपको किते GBPS के port चल रही है मुंबई में तो 52 GBPS जा रहा है मुंबई से इसका traffic और देखो कि आप रात को 12 बजे से सुबह 8 बे तक जाधा traffic नहीं जाता है क्योंकि इंडियन लोग जो हैं वह सोते हैं रात में तो जाधा use नहीं होता data जैसे सुबह होत आफिसे स्टार्ट होते हैं चीजे स्टार्ट होती है तो देखो वापस से ट्राफिक जाने लगता है तो यहां पर आप आके देख सकते हैं अराम से कि पूरे मुंबई में जो पूरा डेटा जा रहा है सारे ISP मिला के वह कितना जा रहा है ऐसे डेली नौइडा का बता केबल बंद हो जाती है तो स्पीड भी कड़ जाती है क्योंकि सम्मरीन केबल कड़ गई अब यह केबल कड़ गई इंटरनेट तो इनी के थ्रू जा रहा था तो बैक अपस बना के रखते हैं अलग-अलग मालो मुंबई से जो चीज जानी थी वह कोचिंग से भिजवा दें है आपको तो बस इंटरनेट यूज करना है आपको आपको आई-पी अटेस प्रवाइड कर दी जाएगी इंडिया में और आपका ट्राफिक कैसे ना कैसे करके घुमा फिराके पहुचा देंगे पूरी दुनिया के किसी भी सर्वर पे जहां पे सर्वर विलिस्टेड है तो अब यह जो है यह पूरा पताएगा कि आपके घर से लेके गूगल.com के सर्वर तक कितनी जगा बीच-बीच में कनेक्शन बना और यह कनेक्शन आपको बताएगा आपने इसकी आई-पी निकाल निकाल के देखेंगे तो गूगल की जो आई-पी अट्रेस है वो यह है यहा अब इस आई-पी के अपन लोकेशन देखते हैं अब देखिए यह 182 वाली जो आई-पी है यह आ रही है डेली की तो यह उसके बाद मेरे भोपाल से सीधा गया इसका ट्राफिक डेली पे हो डेली का यह एटल का सर्वर ही बता रहा है भारती एटल लिमिटेड इसके बाद जो है यह कैलिफॉनिया के बाद देखते हैं कहां जाता है कनेक्शन उसके बाद वाली आप आई-पी यहां पे डालेंगे तो आपको पता चलेगा कि कैलिफॉनिया के बाद यह जो कनेक्शन है यह कैलिफॉनिया में गूगल के दूसरे सर्वर पे गया उसके बाद हम वाप आप से लेके उसके server के बीच में कहां कहां से आपका traffic गया, उससे आपको ये पता चल जागे कि कौन कौन से location के through गया, इसके बीच में अगर Airtel जो है वो Tata से खरीद रहा होता, connection या फिर अगर Jio से खरीद रहा होता, तो यहां पर आपको IP पे दिख जाता, कि Airtel का traffic Jio के through जा रहा है, तो आप समझ जाते कि जो Airtel है वो Tata 2 हो गई, और Jio जो है वो Tata 1 हो गया, जहां पर उनने submarine cable बिचाई है, तो इसके तुरू आप सारी process देख सकते हो, So guys, अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज आप इसको like करिए, वीडियो अच्छा नहीं लगा, तो dislike करिए, अगर अभी भी आपका कोई doubt है, internet से related, तो नीचे comment करिए, मैं उसका reply जरूर दूँगा, So I hope you like this video, thank you.